हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agro Tech Study में और मैं हूं अरविंद यादव। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और बच्चों, जैसा कि आपको पता है, हमारी जो क्लास है वो एप्लीकेशन पे चल रही है और Agro Tech Study एप्लीकेशन है। इसको आप डाउनलोड कर सकते हो अपने प्ले स्टोर से। इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जो बच्चे 12th agriculture की तैयारी करना चाहते हैं वो सभी क्लासें कम्प्लीटली कोर्स हमारे एप्लीकेशन Agro Tech Study पे आपको मिल जाएगा। तो बच्चों, जो बड़े इंस्टीट्यूट्स में नहीं पढ़ सकते हैं, जो छात्र या बड़े-बड़े शहर में नहीं जा सकते हैं, उनके लिए ये बहुत ही रामबाण सिद्ध होगा। यदि वह तैयारी करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड कर लें। बच्चों, 12th agriculture की सभी क्लासेस आपको वहाँ पर चैप्टर वाइज, साथ में आपको नोट्स भी पीडीएफ के रूप में वहाँ से मिल जाएँगे। ठीक है बच्चों, आज का जो टॉपिक है हमारा वो है 12th agriculture सब्जेक्ट है क्रॉप प्रोडक्शन एंड हॉर्टिकल्चर, यानी फसल उत्पादन एवं उद्यान शास्त्र। चैप्टर का नाम है खाद यानी Manure. इससे संबंधित पहला वीडियो पार्ट 1 हम लोग डाल चुके हैं, आप लोगों ने वो देखा होगा। यदि आपने नहीं देखा है तो उसको पहले देख लें, इससे आपकी आगे की जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएँगी। देन आगे का आप ये इस वीडियो को देखें, इससे आपका पूरा चैप्टर अच्छे प्रकार से कंप्लीट हो सके। ठीक है ना। एक बात ज़रूर कहूँगा, यदि आप एप्लीकेशन से पढ़ोगे तो आपका हर डाउट क्लियर हो पाएगा। आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, यहाँ पर कम्प्लीटली हम लोग, आ, सिलेबस नहीं करवाएँगे आपको, यहाँ पर नहीं हो पाएगा, इतना समय नहीं होता है। लेकिन फिर भी हम आपको इतना ज़रूर बता रहे हैं कि आप एप्लीकेशन से पढ़ें, बहुत सारी चीज़ आपको वहाँ पे फ्री मटेरियल में भी मिल जाएँगी, साथ में आपको कम से कम पैसों में आपको कम्प्लीटली कोर्स वहाँ से मिल जाएगा। तो बच्चों, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, उन छात्रों तक यह वीडियो पहुँचना चाहिए जिनको ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारे छात्र ऐसे होते हैं, मध्यम वर्गीय परिवार से होते हैं, जो नहीं पढ़ सकते हैं, बड़े शहरों में नहीं जा सकते हैं, ज़्यादा फीस नहीं दे सकते हैं। तो मैं इतना ज़रूर कहना चाहूँगा, आप किसी भी स्कूल में पढ़ रहे हो, कहीं भी पढ़ रहे हो, वहाँ तक इस वीडियो को ज़रूर पहुँचाने का काम करें। ठीक है, तो ज़्यादा समय आपका ख़राब नहीं करेंगे और इस वीडियो की हम लोग शुरुआत कर लेते हैं, आप लोग देखिएगा। या विशेषताएं लिखी, मतलब क्वेश्चन आप क्या कह रहा है इसको समझना बहुत ज़रूरी है। हरी खाद की फसल, अब हरी खाद की फसल कौन सी कौन सी थी, मैं आपको एग्जांपल पहले ही बता चुका हूँ। उड़द थी, मूंग थी, ग्वार थी, और आपकी सनई थी, ढेंचा था, तो उस फसल में मतलब सनई जैसे हम प्रयोग करते हैं, सनई में कौन से गुण होना चाहिए, सीधा सीधा इस प्रकार से हम लोग समझ सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ गया। अब आंसर को समझिए। सबसे पहली बात तो कह रहे हैं कि फसल कैसी होना चाहिए, दलहनी होना चाहिए। फसल दलहनी क्यों होना चाहिए, आपको पहले ही क्लियर कर चुका हूं मैं कि दलहनी वाली फसलों की जड़ों में गांठें पाई जाती हैं, ग्रंथियां पाई जाती हैं, उनमें राइजोबियम नामक जीवाणु पाया जाता है जो कि वायुमंडल से नाइट्रोजन को नीचे एकत्रित करता है। तो हमेशा दलहनी फसल का ही प्रयोग करना चाहिए, इससे भूमि को नाइट्रोजन मिल जाएगा, ये तो बहुत अच्छी बात है। दूसरा, फसल में पत्तियां अधिक होना चाहिए। जी हाँ, जो भी फसल से हमारी खाद बना रहे हैं ना, उसमें पत्तियों की संख्या अधिक होना चाहिए। क्यों? क्योंकि पत्तियां अधिक होंगी तो खाद भी अधिक मात्रा में बनेगी, खाद भी अधिक मात्रा में बनेगी, है ना। पत्तियों में ही पोषक तत्व पाए जाते हैं, वो सड़ करके क्या बना देंगे, खाद बनाएंगे। तो इसलिए पत्तियों की संख्या ज़्यादा से ज़्यादा उस फसल में होना चाहिएगा। तीसरा पॉइंट कहता है फसल के अंग मुलायम होना चाहिए। फसल के अंग मुलायम होना, जो भी फसल हम लोग प्रयोग कर रहे हैं हरी खाद के लिए, उसके अंग, अंग बोले तो उसकी जड़, तना, शाखाएं, पत्तियां सभी मुलायम होना चाहिए। क्यों भैया मुलायम इसलिए होना चाहिए क्योंकि जितनी जल्दी मुलायम होंगे तो वो सड़ने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा और जल्द से जल्द वो सड़ जाएंगे और खाद का रूप ले लेंगे। चौथा पॉइंट है फसल की जड़ों में ग्रंथियां अधिक होना चाहिए। फसल की जड़ों में ग्रंथियां अधिक होना चाहिए, मतलब जो गांठें होती हैं ना, मतलब जो उसकी जड़ों में पाई जाती हैं, तो अधिक होंगी तो राइजोबियम जीवाणु भी ज़्यादा होगा। जब राइजोबियम जीवाणु ज़्यादा होगा तो वायुमंडल से नाइट्रोजन भी स्थिरीकरण ज़्यादा होगा। जब नाइट्रोजन स्थिरीकरण ज़्यादा होगा तो फसलों का उत्पादन भी आपको ज़्यादा मिलेगा। ठीक है ना। तो फसलों की जड़ों में ग्रंथियाँ अधिक होना चाहिए। फसल शीघ्र पकने वाली होना चाहिए। पांचवा जो गुण है वो है कि ऐसी फसल होना चाहिए जल्दी पक जाए, मतलब पकना तो है ही नहीं अपन को, तो फूल की अवस्था पर उसको जोत देना है, है ना। तो जितनी जल्दी होगी तो जितनी जल्दी खाद तैयार हो जाएगी, इसलिए कह रहे हैं, ठीक है ना। तो हरी खाद की जो फसल है उसमें क्या गुण विशेषता होना चाहिए, उम्मीद करता हूँ सभी छात्रों को अच्छी प्रकार से समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हरी खाद बनाते समय कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं, हरी खाद बनाते समय कौन-कौन सी सावधानियां रखना चाहिए। तो कंफ्यूज होने की आवश्यकता आपको नहीं है, ठीक है। तो कौन-कौन सी आपको बातों का ध्यान रखना है समझिए। निम्न बातों का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले सबसे पहले आपकी बात है बच्चों, हरी खाद दलहनी फसल से बनाना चाहिए। आपको पहले ही बता चुका हूँ, यहाँ पर भी आप लोगों को ये बात याद रखनी ही रखनी है। क्यों बनाना चाहिए, क्यों का जवाब मैं दे चुका हूँ। फसल को फूल की अवस्था पर पलटना चाहिए, है ना। फूल की अवस्था पर क्यों पलटना चाहिए, क्योंकि फूल की जब फूल जब आते हैं फसल में तो फूल की अवस्था पर उस फसल में पोषक तत्व की मात्रा अधिक रहती है, इसलिए अब पोषक तत्व की मात्रा अधिक है और खेत में हम उसको जोत दें तो हमारी भूमि को भी पोषक तत्व मिल जाएंगे ना, इसलिए उसको फूल की अवस्था पर जोतना चाहिए।
तीसरा है, फसल को नम मिट्टी में मिलाना चाहिए। नम मतलब नमी होना चाहिए मिट्टी में, मॉइस्चर होना चाहिए, गीली मिट्टी होना चाहिए। क्यों? क्योंकि गीली मिट्टी होगी, नम होगी ना मिट्टी, तो आपको पता है कि नम मिट्टी में बैक्टीरिया ज़्यादा होते हैं, जीवाणु ज़्यादा होते हैं, है ना, तो वो जीवाणु उसको जल्दी से सड़ा देंगे, इसलिए फसल को नम मिट्टी में ही मिलाना चाहिए। चौथा पॉइंट है, फसल को पाँच से छः सप्ताह की उम्र पर मिलाना चाहिए। फसल को कितने सप्ताह? पाँच से छः सप्ताह की उम्र पर, है ना, लगभग चालीस से पैंतालीस दिन की उम्र पर उसको हम लोग खेत में मिला सकते हैं, जिससे वो अच्छी प्रकार से सड़ जाए और पोषक तत्व हमारी भूमि को मिल जाए। तो ये हरी खाद बनाते समय कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है, उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छी प्रकार से आपको क्लियर होगा, ठीक है ना बच्चों। तो आपको सभी क्वेश्चन अच्छी प्रकार से समझ में आ ही रहे हैं बच्चों। आगे बढ़ने से एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि बच्चों अच्छी प्रकार से पढ़ें, मेहनत करें, है ना, अपना नाम रोशन करें, अपने माता पिता के नाम रोशन करें, मेहनत ज़रूर करें। बिना मेहनत के इस दुनिया में कुछ नहीं है, आपको मालूम होगा। तो मैं आपसे पहले ही कहता हूँ, यदि ठान लो तो जीत है और मान लो तो हार है। इसलिए ठान लीजिए कि मतलब किसी भी कंडीशन में बहुत अच्छा करके दिखाना है तो आपको कोई नहीं रोक पाएगा। आपको किताबें, गाइड्स कुछ भी लेने की आवश्यकता नहीं है, आप बस हमारे यूट्यूब चैनल से आप जुड़े रहें और सब चीज़ों को अच्छी प्रकार से आप लोग पढ़ते चलें, ठीक है। चलिए तो ज़्यादा समय ख़राब ना करते हुए बढ़ते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, गोबर की खाद किसे कहते हैं? गोबर की खाद किसे कहते हैं, इसका संगठन लिखिएगा। तो गोबर की खाद सब लोग जानते भी हैं, देख लीजिए, पशुओं के गोबर एवं मलमूत्र से तैयार खाद गोबर की खाद कहलाती है और इसे फार्म पर पाले जाने वाले पशुओं के गोबर एवं मलमूत्र से तैयार किया जाता है, इसलिए इसे एफ बाई एम यानी फार्म यार्ड Manure के नाम से भी जाना जाता है या कहते हैं इसको। सब जानते हैं कि गोबर की खाद जो होती है पशुओं के मलमूत्र से बनती है, गोबर से और मूत्र जो होता है उससे ही बनाई जाती है, है ना। और इसको जो भी फार्म हमारा कृषि फार्म होता है वहाँ पर पशु पालते हैं तो उनके गोबर से बनता है जनरली, इसलिए इसे फार्म यार्ड Manure भी कहते हैं। ये जरूर बात याद रखना, एफ बाई एम जो है ना, इस नाम से भी इसको जाना जाता है। क्यों? क्योंकि पशु फार्म पर पालते हैं तो उसको फार्म यार्ड Manure नाम दे दिया। संगठन की हम लोग बात करें तो नाइट्रोजन पॉइंट फाइव परसेंट होती है, फास्फोरस पॉइंट टू फाइव परसेंट और पोटास की मात्रा जीरो पॉइंट फाइव परसेंट होती है। और बाकी इसके अलावा इसमें कैल्शियम रहता है, मैग्नीशियम भी रहता है, कैल्शियम भी है इसमें आपका, मैग्नीशियम भी है, तांबा, जिंक आदि पोषक तत्व भी, मतलब सभी आवश्यक पोषक तत्व भी इसमें पाए जाती जाते हैं, ठीक है। तो आपने जाना बच्चों क्या होता है गोबर की खाद, क्या संगठन है इसका, क्या क्या चीज़ें इसमें पाई जाती हैं, वो सिंपल सी लैंग्वेज में मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है ना। कहीं किसी को आपको इसको समझने में समस्या नहीं आ रही होगी। यदि आपको फिर भी समस्या आती है तो आप हमारे mobile number seven two two four double zero two six two eight WhatsApp पर भी पूछ सकते हैं, या आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में लिखकर आपके जो भी कोई समस्या है उसका आप निराकरण पा सकते हैं। Agriculture से पढ़ाई से रिलेटेड आपको यदि कहीं भी समस्या आती है तो आप हमसे ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गड्ढों में गोबर की खाद तैयार करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? जी हाँ बच्चों, आपको पता है कि गोबर की खाद दो प्रकार से बनाई जाती है। एक तो ढेर लगा कर बनाते हैं, गाँव में अपन ने देखा ही होगा कि एक तो ढेर लगा देते हैं और ढेर लगा के हम इकट्ठा कर लेते हैं गोबर, उस प्रकार से खाद बनती है, जबकि वो गलत तरीका है। यदि हम लोग गोबर की खाद को गड्ढे में तैयार करते हैं ना, तो ये वैज्ञानिक तरीका है, सबसे बेस्ट तरीका है। अब आप कहोगे सर ऐसा क्यों? देखिए क्या होता है, यदि हम लोग ढेर लगा के गोबर की खाद तैयार करते हैं ना, तो उससे क्या होता है, उसके पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं, धूप से नष्ट हो जाते हैं, पहली बात। दूसरा, पानी बरसता है तो पानी के साथ बह करके नष्ट हो जाते हैं, दूसरा तरीका ये है, है ना। तो ये इस प्रकार से उसके पोषक तत्व नष्ट हो गए तो क्या मतलब की खाद है, समझ में आ रहा है? क्योंकि पोषक तत्व तो चाहिए चाहिए, हम इसलिए तो खाद बना रहे हैं। अगर पोषक तत्व नहीं होंगे तो क्या मतलब की खाद है, ठीक है। तो हमेशा गड्ढों में ही गोबर की खाद तैयार करना चाहिए। और गड्ढों में यदि गोबर की खाद तैयार करते हैं तो कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है उसको समझिए आप लोग। निम्न बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहली बात देखिए, गड्ढा छायादार स्थान पर बनाना चाहिए। क्यों बनाना चाहिए, मैंने आपको बता दिया कि अगर हम लोग धूप में बनाते हैं, उस धूप पड़ते हैं उस पर, तो उसका क्या होता है, पोषक तत्व धूप के कारण नष्ट हो जाते हैं। इसलिए हमेशा छायादार स्थान पर बनाए रहेंगे तो उससे क्या होगा कि पोषक तत्व उसमें ऐसे के जैसे बने रहेंगे। दूसरा है, गड्ढा का फर्श पक्का होना चाहिए। क्या होता है, जो गड्ढा हम लोग बना रहे हैं जिसमें खाद बना रहे हैं, उसका नीचे का फर्श पक्का होना चाहिए। क्यों भैया? इसलिए पक्का होना चाहिए कि यदि पानी बरसा तो गड्ढे में पानी तो भरेगा, वो पानी नीचे समाएगा भी, नीचे चला जाएगा पानी, तो उसके पानी के साथ पोषक तत्व भी पानी के साथ नीचे चले जाएंगे अंडरग्राउंड। इसलिए नीचे फर्श पक्का होगा तो जो पोषक तत्व हैं वो उतने ज़्यादा नीचे नहीं जाएंगे, इसलिए फर्श पक्का होना चाहिए। गड्ढा में उचित नमी होना चाहिए। ये गलत लिखा है, नमी, यहाँ पे नमी वर्ड ही आप लोग लिखें, नमी, नमी यानी मॉइस्चर, ठीक है ना। गड्ढा में उचित नमी होना चाहिए, क्योंकि नमी होगी, मॉइस्चर होगी तो बैक्टीरिया अधिक अच्छी प्रकार से क्रियाशील होंगे, अच्छी प्रकार से क्रिया करेंगे और उस गोबर को अच्छी प्रकार से सड़ा देंगे। तो इसलिए ध्यान रखें, गड्ढे में उचित नमी होना बहुत ज़रूरी है। चौथा है, गड्ढा एक मीटर से अधिक गहरा नहीं होना चाहिए। सही बात है, जो गड्ढा है वो एक मीटर से गहरा नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक मीटर से नीचे अगर गहरा हम लोग बनाते हैं तो आपको पता है कि नीचे बैक्टीरिया की संख्या कम पाई जाती है, जिस कारण से वो खाद अच्छी प्रकार से सड़ती नहीं है। इसलिए गड्ढा जो है बना रहे हैं वो एक मीटर से गहरा नहीं होना चाहिए। एक मीटर की गहराई तक बैक्टीरिया अच्छी प्रकार से क्रिया करती हैं तो उसको अच्छी प्रकार से सड़ा देते हैं, इसलिए गड्ढे का जो है अधिक गहरा नहीं होना चाहिए। तो आपको समझ में आ गया कि गड्ढों में यदि हम लोग गोबर की खाद तैयार कर रहे हैं तो कौन कौन सी बातों का हमको ध्यान रखना है। बहुत अच्छी प्रकार से आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गड्ढों में गोबर की खाद तैयार करने से क्या लाभ होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, क्या लाभ होता है समझिए। निम्न लाभ होते हैं। नंबर एक, सबसे पहले तो यही बात है कि ये वैज्ञानिक विधि है। कैसी विधि है? वैज्ञानिक, साइंटिफिक मेथड है।
ठीक है, दूसरा पॉइंट है, इस विधि से पौष्टिक खाद तैयार होती है और पौष्टिक का मतलब ये होता है कि उस खाद में सभी आवश्यक पोषक तत्व पाए जाते हैं, इसलिए वो पौष्टिक खाद तैयार हो जाती है। दूसरा लाभ हुआ। तीसरा लाभ है, इस विधि से खाद तैयार करने पर गोबर का पूरी तरह से अपघटन हो जाता है। जी हाँ, यदि हम खा गोबर की खाद को गड्ढों में बनाते हैं तो अपघटन का मतलब होता है गोबर पूरी तरीके से सड़ जाता है। जब सड़ जाएगा तब भी तो पोषक तत्व भूमि को मिलेंगे। कच्चा गोबर को प्रयोग कभी भी खेत में नहीं करना चाहिए। क्यों भैया? कच्चा गोबर का खेत में प्रयोग करने से उसमें क्या होता है, दीमक लग जाती है। दीमक जानते हो, नो दीमक सफ़ेद चींटी होती है, देखा होगा आप लोग अपनी लैंग्वेज में पता नहीं क्या बोलते हो, हम लोग उसको दीमक बोलते हैं। वो लकड़ी को खा जाती है पूरी तरीके से, लाल सा मुंह होता है उसका, सफ़ेद होती है पीछे से, है ना। अद्दी बोलते होंगे कुछ लोग, कुछ और बोलते हैं, इंग्लिश में टर्माइट बोलते हैं, हिंदी में दीमक बोला जाता है agriculture की भाषा में। यदि कच्चा गोबर प्रयोग करते हैं तो कच्चे गोबर में सेलुलोज होता है ज़्यादा, और सेलुलोज उसका मुख्य भोजन होता है दीमक का, है ना। तो इसलिए ध्यान रखें कच्चे गोबर का प्रयोग नहीं करना, अच्छी प्रकार से सड़ा हुआ गोबर ही हम लोग प्रयोग करें खेत में, ज़्यादा बेहतर है। चौथा है, धूप एवं वर्षा द्वारा पोषक तत्व नष्ट नहीं होते हैं। सही बात है, धूप के द्वारा भी जब छायादार स्थान पर बनाते हैं तो धूप से भी नष्ट नहीं होते और वर्षा द्वारा भी नहीं होते, क्योंकि वो जो है बहता नहीं है, पानी के साथ पोषक तत्व बहते नहीं, इसलिए। तो गड्ढों में गोबर की खाद तैयार करने से क्या-क्या लाभ हैं, उम्मीद करता हूँ सभी छात्रों को बहुत अच्छी प्रकार से समझ में आ गए होंगे। वेरी इंपॉर्टेंट आपका ये क्वेश्चन है, ध्यान रखें आप लोग, ठीक है। चलिए बच्चों, क्लास कैसी लग रही है आपको? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा, ठीक है ना। कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताया करें अगर क्लास अच्छी लगती है तो, ठीक है ना। बड़ा अच्छा लगता है जब आप लोगों के कमेंट आते हैं, आप लोग कहते हैं कि सर अच्छी प्रकार से समझ में आया, हम लोग नोट्स भी बना रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है, आप लोग हमसे पढ़ रहे हैं, ये हमारा सौभाग्य है कि इतने छात्रों को हम लोग अच्छी प्रकार से शिक्षा देने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, ये बच्चों रहा लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का, ये क्वेश्चन आपका लास्ट है। बर्मी कंपोस्ट किसे कहते हैं, इसका संगठन लिखिए। तो बर्मी कंपोस्ट खाद क्या होती है समझिए। केंचुआ कार्बनिक पदार्थों, फसलों के अवशेष, सूखे हरे पत्ते, इनको खा करके मल के रूप में, मल के रूप में मिट्टी को बाहर निकालते हैं, जिसे हम बर्मी कंपोस्ट कहते हैं। अर्थात केंचुआ द्वारा तैयार खाद ही बर्मी कंपोस्ट कहलाती है। आपको पता है कि केंचुआ होता है, केंचुआ जो भी है फसलों के अवशेष खाता है, सूखे हरे पत्ते खाता है, तो खाता है तो फिर वो मल भी करता है, जब मल करता है तो उससे मिट्टी बाहर निकलती है, और जो मिट्टी बाहर निकलते है उसे ही हम लोग जनरली बर्मी कंपोस्ट के नाम से जानते हैं। अर्थात केंचुआ द्वारा तैयार खाद वर्मी कंपोस्ट कहलाती है। संगठन की बात करें तो नाइट्रोजन डेढ़ परसेंट होता है, उसमें फास्फोरस वन पॉइंट एट से टू परसेंट, पोटास पॉइंट फाइव से पॉइंट सेवन फाइव परसेंट होता है। तो ये इसमें आपका एन पी के का आपका रेशियो क्या है आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो बच्चों इसके अलावा भी इसमें सभी आवश्यक पोषक तत्व पाए ही जाते हैं, आप लोग ध्यान रख सकते हैं इस लाइन को भी। तो वर्मी कंपोस्ट किसे कहते हैं, इसका संगठन भी आपको क्लियर हो। तो ये चैप्टर भी कंप्लीट हो गया है ना। चैप्टर कैसा लगा, समझाना कैसा लगा, समझ में आया कि नहीं, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा।
इसी तरह वीडियो आप पर डे आती रहेंगी, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बिल्कुल अच्छी प्रकार से पढ़ें, मेहनत करते रहें, चिंता ना करें, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। जब तक Agro Tech Study चैनल चल रहा है तब तक आपको 12th agriculture छात्रों को तो कहीं से लेके कोई टेंशन लेना ही नहीं है, ठीक है। चलिए अब आपका समय हो गया है हमारा जाने का, तो बच्चों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर तो आपको करना ही करना है, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बच्चों नमस्कार।